अभ्यास 8 60 सब्द प्रत में डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकेंड वाद उपाद्यच महोद है जिस प्रकार से दूसरे इस्तरों पर तथा छेत्रों में अनकूल सहिता की व्यवस्था तथा उसका पालन आवस्यक है इस दिसा में भी जो महत्पूर तथा लावदायक कदम उठाए गए है उनमें से सार्वजनिक छेत्र के उध्योगों पर संसदिय कमेटी का गठन महत्पूर है परंतु इस संबंध में यदि कार्य का सुवस्थ विकास करना चाहते हैं तो कमेटी के क्रिया कलापों पर संसद अनावस्यक हस्त छेप न करें अतह इस कमेटी द्वारा एक निश्चित विधान द्वारा कार्य हो इसके लिए संसद, केबल, नीति संबंधी, प्रस्नों तथा समालोचनाओं तक ही अपने को सीमित रखें यही सब लोगों द्वारा भी अनुभव किया गया है तत पस्चात सार्वजनिक छेत्रों पर नियुक्त कमेटी का यह दायत होगा की वह प्रसासनिक तथा ब्यापारिक प्रस्नों पर यूनिट द्वारा निरधारित नीतियों पर गहराई से सोचे संसद के पास पहले ही इतने कार्य होते हैं कि वह यूनिटों के सब पहलूँ का परिक्छड नहीं कर सकती इसलिए यह सारा कार्यभार कमेटी पर हो जाता है सीमित समय होने के बावजूद भी एक कमेटी ने परत्येक यूनिट के कार्यों का पूरी तरह से निरिक्छड करने का प्रेयतन किया है और इस संबंध में लावदायक सुझाओ दिये हैं बिस्त्रत प्रस्नावली भेजने के अतिरिक्त कमेटी के सदस्यों ने योजनाओं का तातकालिक निरिक्छड भी किया है अधिकारियों से भी आवस्यक पूँचताच की है तथा अपनी रिपोर्ट तैयार करने से पूर्व दूसरी आवस्यक जानकारी भी प्राप्त की है इस प्रकार से यूनिटों में जहां कहीं सुधार की आवस्यक पूँचता रही है कमेटी इस बारे में महत्पूर्ड भूमिका अदा करती रही है इसी प्रकार के सार्वजनिक छेत्र के उध्योगों के संबंध में सरकार का क्या कुछ रवैया हो इस बारे में भी प्रयत्न किये जाते रहे हैं सर्वांगीड विकास के लिए यह जरूरी भी है कि सरकार तथा सार्वजनिक छेत्र के उध्योगों के संबंध में सब लोगों द्वारा ठीक प्रकार से जान लिए जाएं इस संबंध में सरकार यूनिटों के लिए कुछ मार्ग दर्शन निर्धारित कर रही है अतह मेरा सरकार से अनुरोध है कि इस बात का पूरी तरह से पालन हो जिससे की लक्ष प्राप्ती हो सके